मूर्ति पूजा करना ढोंग है। ईश्वर साकार नहीं, निराकार है। वो तो प्रकाश पुंज है, मूर्तियों में कहाँ हो सकता है? वो ऐसा थोड़ी दिखाई देता है। मूर्ति तो इंसान ने बनाई है, उसमें ईश्वर कहाँ से आ सकता है? इस तरह की बहुत सारी बातें आपने सुनी होगी, विचार विमर्श भी किया होगा। आज ये वीडियो ध्यान से सुनिएगा और सिर्फ सुनिएगा नहीं, ध्यान से देखिएगा। ईश्वर के साक्षात दर्शन होंगे। ये प्रसंग अद्भुत है। हरे कृष्ण दोस्तों, मैं हूँ Anuj Sharma. जयपुर में रहने वाली पूजा सोनी। पूजा सोनी भगवान की अनन्य भक्त है, ठाकुर जी की अनन्य भक्त है। पूजा सोनी बताती हैं कि हमारे घर में कुछ भी होता है तो सबसे पहले ईश्वर को बताया जाता है। वो ईश्वर का घर है। घर में कुछ भी आएगा तो सबसे पहले ईश्वर को भेंट चढ़ाया जाएगा। घर में कुछ भी बनेगा तो ईश्वर को भोग लगाया जाएगा, क्योंकि वो घर हमारा नहीं है, ईश्वर का घर है। तो सबसे पहले हर बात ईश्वर से होती, ठाकुर जी से होती है। उनके घर में बड़ा सुंदर सा मंदिर है, जहाँ लड्डू गोपाल है, किशोरी जी हैं, भगवान श्री कृष्ण है और राधा रानी का विग्रह है। जन्माष्टमी पर हर साल पूजा उपवास रखती थी, इस साल भी रखा। 2023 की जन्माष्टमी पर उनके पति ने भी उपवास रखा। उनके पति ने पहली बार उपवास रखा। उनके पति का नाम है धीरेन्द्र सोनी। तो पहली बार उपवास रखा था। पूजा सुबह से तैयारी में लगी हुई थी। भगवान को स्नान करवाया, पोशाक पहनाई, भगवान को तैयार किया, मंदिर को सुंदर से सजाया। पूजा बताती है कि पहले मैंने लड्डू को स्नान करवाया, उनको पोशाक पहनाई, फिर गोपाल को स्नान करवाया, उनको पोशाक पहनाई, फिर छोटी किशोरी जी को स्नान करवाया, उनको पोशाक पहनाई, उसके बाद ठाकुर जी को स्नान करवाया, उनको पोशाक पहनाई। इतना सब करते करते पूजा थक गई। बहुत सारे काम थे, 11 साल का बच्चा है उनका, एक बेटा है, तो सारे काम करते करते थक गई। अब बारी आई राधा रानी की। तो राधा रानी के विग्रह को जब स्नान करवाया, उसके बाद उन्हें पोशाक पहनाने लगी, तो पूजा सब जल्दी जल्दी करने लगी। तो पूजा ने पूरी तरह से उन्हें नहीं सजाया, जल्दी जल्दी में सजाया, उनको पोशाक पहनाई। और उसके बाद पूजा पोशाक पहना करके सबको यथास्थान रख करके सारे विग्रह स्थापित करके उठने लगी। जैसे ही उठने लगी, उनका सर जो है मंदिर की दीवार में लगा, सर पर चोट आ गई। लेकिन वो इतनी जल्दी में थी और इतने सारे काम थे कि उन्होंने ध्यान ही नहीं दिया। फिर कुछ फोटो खींचे भगवान के, मंदिर के फोटो खींचे, क्योंकि मंदिर सुंदर बना दिया था। बहुत सारे फोटो लिए भगवान के। आमतौर पे लोग ऐसा करते हैं, हम सब ऐसा करते हैं, अपने भगवान के फोटो खींचते हैं। तो भगवान के फोटो लेने के बाद अपने काम में लग गई। इनके पति धीरेन्द्र सोनी जी को आज दोपहर में ही अपने काम से आ जाना था, क्योंकि उपवास भी था। तो दोपहर में 3 बजे वो अपने काम से वापस घर आए।
पूजा अपने काम में व्यस्त थी तो धीरेन्द्र सोनी जी अपने घर के मंदिर में माथा टेकने गए, भगवान को देखने गए, मंदिर को देखने गए। मंदिर सजा हुआ था, सुंदर लग रहा था। अचानक से धीरेन्द्र जी ने पूजा को आवाज दी और पूजा से कहा कि पूजा देखो ये क्या हुआ, राधा रानी ऐसी क्यों लग रही है, देखो राधा रानी को क्या हुआ। पूजा भाग कर आई। पूजा ने देखा कि राधा रानी की गर्दन मुड़ी हुई है, तिरछी है। पूजा को विश्वास नहीं हुआ, उसे लगा कि शायद मैंने विग्रह को सीधा नहीं रखा है, तो ठाकुर जी की तरफ मुंह करके रख देती हूँ, सीधा रख देती हूँ जैसे हमेशा रखती हूँ। उन्होंने उसे सीधा रखा, लेकिन गर्दन जो है फिर भी मुड़ी हुई थी। पूजा की समझ में नहीं आया, धीरेन्द्र जी की भी समझ में नहीं आया, क्योंकि विग्रह मार्बल का बना हुआ है, गर्दन कैसे मुड़ सकती है। कोशिश की हाथ से सीधा करने की, पर कैसे हो सकती है, मार्बल का विग्रह है, कैसे सीधी हो। मन व्यथित हो गया, व्याकुल हो गया। भाग करके नीचे अपनी भाभी के पास गई। भाभी से जाके बोली, भाभी मुझे लगता है राधा रानी नाराज है, मैं उनको अच्छे से सजा नहीं पाई, जल्दी जल्दी में थी, मेरे सर पर चोट भी लग गई, मेरी समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं। तो भाभी ने कहा क्या हुआ? तो पूजा ने बताया कि मैंने सबको दो दो हार पहनाए थे, राधा रानी को एक हार पहनाया था, शायद वो नाराज हैं, मैंने उन्हें जल्दी से तैयार किया था। तो भाभी ने कहा कि ठीक है, जाके दूसरा हार पहना दे। पूजा ने कहा कि नहीं भाभी, राधा रानी की गर्दन जो है वो मुड़ गई है, घूम गई है, तिरछी हो गई है। भाभी बोली ऐसे कैसे हो सकता है, चल मैं भी देखती हूं। और भाभी ऊपर आई। जब भाभी ऊपर आई तो देखा कि राधा रानी की गर्दन जो है वो सीधी हो गई, वो मुड़ी हुई नहीं है। तो पूजा ने बताया कि भाभी अभी अभी गर्दन मुड़ी हुई थी। तो भाभी ने भी सोचा होगा कि हो सकता है मन का वहम हो। भाभी भी चली गई। घर में पूजा की तैयारी होने लगी, लेकिन पूजा का मन व्यथित था, व्याकुल था। पूजा के मन में यह बात थी कि मैंने राधा रानी को अच्छे से तैयार नहीं किया। तो पूजा ने राधा रानी को फिर से तैयार किया, अच्छे से सुंदर बनाया, विग्रह को स्थापित किया। और जैसे ही विग्रह को स्थापित करके ठाकुर जी के पास रखा तो पूजा बताती है कि राधा रानी मुस्कुराने लगी। यह अद्भुत अनुभव था। पूजा बताती है कि भैया उससे पहले मुझे लगता था कि मैं मूर्ति की पूजा करती, पहली बार यह एहसास हुआ कि नहीं, मेरे ईश्वर, मेरे ठाकुर जी, मेरी राधा रानी यहीं रहते हैं। मैं ईश्वर से बातें करती हूँ। हमारे घर में राधा रानी आई, उन्होंने बताया कि मैं यहां हूं, तेरे पास हूं, तेरे साथ हूं, तू ऐसे मत समझ कि मैं मूर्ति हूं, मैं तेरे हर कार्य को देखती हूं, तेरी हर बात सुनती हूं।
पूजा का विश्वास प्रगाढ़ हो गया। पूजा बताती है कि हमारे घर में जब भी पूजा होती थी तो हम राधे राधे बोलते थे, कृष्ण कृष्ण बोलते थे। कृष्ण का ही नाम राधे राधे बोलते थे, पर राधा रानी की जय कभी नहीं बोलते थे। लेकिन अब हमारे घर में जब भी पूजा होती है, आराधना होती है तो राधे राधे के साथ साथ राधा रानी की जय बोली जाती है। सुबह शाम पूजा पूजा करती है। जो लोग ये बोलते हैं ना कि मूर्ति पूजा ढोंग है, वो साकार नहीं निराकार है, वो सिर्फ एक प्रकाश पुंज है, वो किसी मूर्ति में नहीं रहता। मैं उन सब लोगों को एक बात कहना चाहता हूं, मेरे ठाकुर ने कही है, मैं साकार भी हूं और निराकार भी हूं, मैं कण कण में विद्यमान हूं। अनंत ब्रह्मांड में ऐसी कोई भी जगह नहीं है जहां ठाकुर नहीं है, जहां कृष्ण नहीं है। ऐसा कोई कण नहीं है जहां कृष्ण नहीं है। कृष्ण हर जगह विद्यमान है। ये मूर्तियां साधारण नहीं है, इनमें ईश्वर निवास करते हैं, साक्षात होते हैं। और ये पहली बार नहीं हो रहा है। भगत प्रहलाद को हिरण्यकश्यप ने कहा था कि क्या तेरा विष्णु स्तंभ में भी है? तो भगत प्रहलाद ने कहा था कि मेरा ईश्वर कण कण में है, मेरा विष्णु कण कण में है, मेरे भगवान कण कण में है, स्तंभ में भी है। और गुस्से में आके हिरण्यकश्यप ने उस स्तंभ पर वार किया था, और जब स्तंभ टूटा था तो वहां से भगवान नरसिंह अवतार में आए थे। भगवान तो कण कण में है, ईश्वर तो कण कण में है, आपका विश्वास होना चाहिए। आज के बाद कभी ये मत सोचना कि मेरे घर में ईश्वर नहीं रहता, मुझे स्पेशल कहीं जाना पड़ेगा ईश्वर से मिलने के लिए। नहीं, आपका विश्वास जहां भी है वहीं ईश्वर है। आप जहां देखना चाहोगे वहीं ईश्वर है। विश्वास आपको ऐसे नेत्र देता है जिससे आप अपने ईश्वर को देख पाते हैं। आप देख पाते हैं कि आपका ईश्वर हमेशा आपके साथ है, ठाकुर जी हमेशा आपके साथ है, ठाकुर जी आपसे दूर नहीं है। पूजा बताती है कि उस दिन से मेरे पति ने कहा कि अब मैं हमेशा जन्माष्टमी में उपवास रखूंगा, भगवान श्री कृष्ण की राधा रानी की आराधना करूंगा। उनका 11 साल का बेटा भी भगवान की आराधना करता है। जब ऐसे संस्कार बच्चों को मिलते हैं तो उनकी नींव मजबूत होती है। और यकीन मानना दोस्तों, सब कुछ आपका साथ छोड़ देगा, सब कुछ। आपके सगे संबंधी, रिश्तेदार, परिवार, दोस्त सब आपका साथ छोड़ देंगे। एकमात्र ईश्वर ही है जो हर पल आपके साथ है और हर पल आपके साथ रहेगा। इसलिए हमेशा कहता हूं, अपने विश्वास को मजबूत रखो, अपना ख्याल रखो। हरे कृष्ण।